आज हम पढ़ रहे हैं difference between alternating current and direct current. पिछले लेक्चर में हमने अल्टरनेटिंग करंट और डायरेक्ट करंट के बारे में पढ़ लिया था। अल्टरनेटिंग करंट को आप ac बोल सकते हो और डायरेक्ट करंट को आप dc बोल सकते हो। आज करते हैं हम difference between alternating current and direct current, ठीक है। सबसे पहले देखो alternating current, it changes its direction after a certain fixed interval of time. जो आपका अल्टरनेटिंग करंट होता है वो अपनी अपनी जो डायरेक्शन होता है वो चेंज कर लेता है after a certain fixed interval of time. एक फिक्स्ड इंटरवल ऑफ टाइम के बाद वो क्या कर लेता है, अपनी डायरेक्शन चेंज कर लेता है। जो आपका अल्टरनेटिंग करंट का जो आपके पास ग्राफ बनता है वो ऐसे बनता है, ठीक है, करंट और टाइम के बीच में, ठीक है। ऊपर होती है आपकी पॉजिटिव हाफ साइकिल और नीचे होती है आपकी नेगेटिव हाफ साइकिल। आपने पॉइंट ले लिया ए, बी, सी और डी, ठीक है। तो आपकी वन साइकिल कंप्लीट कब होती है, जब आपकी पॉजिटिव और नेगेटिव हाफ साइकिल दोनों मिलती है तब आपकी एक साइकिल क्या हो जाती है, कंप्लीट हो जाती है। तो आपको अल्टरनेटिंग करंट का फर्स्ट डिफरेंस क्या होता है, देखो, it changes its direction after a certain fixed interval of time. ये क्या कर लेता है, अपनी डायरेक्शन चेंज कर ला, कर लेता है एक फिक्स्ड इंटरवल के बाद। जो इसका ग्राफ बनता है वो किस किस के बीच में बनता है, करंट और टाइम के बीच में। ऊपर होती है वो होती है आपकी पॉजिटिव हाफ साइकिल और जो नीचे होती है वो होती है आपकी नेगेटिव हाफ साइकिल। जब पॉजिटिव और नेगेटिव हाफ साइकिल मिलती हैं तो आपकी एक वन साइकिल कंप्लीट हो जाती है। इसके बाद आता है आपका डायरेक्ट करंट में जो फर्स्ट पॉइंट होता है वो क्या होता है, देख, देखो, it flows in the same direction. इसमें क्या होता है, आपकी सेम डायरेक्शन में क्या फ्लो करता है, करंट फ्लो करता है, ठीक है। एक ही डायरेक्शन में क्या करता है, वो फ्लो करता है, ठीक है। It flows in the same direction. इसमें जो भी करंट फ्लो होता है वो किसमें फ्लो होता है, एक ही डायरेक्शन में फ्लो होता है। और इसके अंदर जो ग्राफ बनता है आपके पास वो क्या बनता है, इलेक्ट्रिक करंट आई और टी के बीच में क्या बनता है इसके अंदर, टाइम, करंट और टाइम के बीच में जो डायरेक्ट करंट होता है उसका ग्राफ आपके पास स्ट्रेट लाइन में बनता है, ठीक है। तो इसके अंदर आपके प-, आ, ये, ये क्या करते हैं, इनके अंदर डिफरेंस देखो, it changes its direction after a fixed interval of time. ये अल्टरनेटिंग करंट क्या कर लेता है, अपनी डायरेक्शन चेंज कर लेता है एक फिक्स्ड इंटरवल के बाद। बट जो डायरेक्ट करंट होता है वो सेम ही डायरेक्शन में क्या करता है, फ्लो करता है। इसके बाद देखो जो नेक्स्ट डिफरेंस आता है, जो सेकंड डिफरेंस वो देखो, the positive and negative polarities of an alternating current keep on interchanging, interchanging periodically.
जो आपकी पॉजिटिव और नेगेटिव पोलरिटी होती है अल्टरनेटिंग करंट के अंदर, वो इंटरचेंज किसके अंदर करती हैं? पीरियड के अंदर। देखो यहाँ पे देखो आपके पास पॉजिटिव हाफ साइकिल थी, उसके बाद नेगेटिव हो गई, इसके बाद आपके पास क्या होगी? पॉजिटिव हो जाएगी, इसके बाद आपके पास क्या होगी? नेगेटिव। ये ऐसे ही क्या करती रहेगी, चलती रहेगी, ठीक है। एक बार आपके पास पॉजिटिव हाफ साइकिल आएगी, फिर आपके पास नेगेटिव, फिर आपके पास पॉजिटिव आ जाएगी, फिर आपके पास नेगेटिव। तो आपके पास क्या आ गया? The positive and negative polarities of an alternating current keep on interchanging periodically. ये पीरियोडिकली क्या होती रहती है? चेंज होती रहती है। जो सेकंड डिफरेंस आता है डायरेक्ट करंट के अंदर, वो क्या आता है? देखो, the positive and negative of a direct current source remains throughout same. इसके अंदर जो पॉजिटिव और नेगेटिव पोलरिटी होती है वो क्या होती है डायरेक्ट करंट के अंदर? सेम। सेम क्यों होती है? ये क्योंकि ये किस में चलता है? एक स्ट्रेट लाइन के अंदर। इसके बाद इनके अंदर जो थर्ड डिफरेंस आता है वो क्या आता है? In India frequency of AC is पचास हर्ट्ज। जो इंडिया के अंदर जो फ्रीक्वेंसी यूज करते हैं अल्टरनेटिंग करंट की, वो कौन कितनी यूज करते हैं? पचास हर्ट्ज। AC क्या होता है आपका? Alternating current. Frequency of DC is zero. जो फ्रीक्वेंसी करते हैं, करते हो आप यूज डायरेक्ट करंट की, वो कितनी यूज करते हो? जीरो, ठीक है। इसके बाद जो नेक्स्ट डिफरेंस आता है वो क्या आता है? It is produced by alternator of the vehicles, battery, charger, inverter. जो आप अल्टरनेटिंग करंट का जो आप यूज करते हो वो किस किस में यूज करते हो? अल्टरनेटर्स ऑफ द व्हीकल्स के अंदर, बैटरी के अंदर, चार्जर्स के अंदर और इन्वर्टर के अंदर, इन सब के अंदर आप क्या यूज करते हो? अल्टरनेटिंग करंट। और जो डायरेक्ट करंट, करंट के अंदर जो नेक्स्ट डिफरेंस आता है वो क्या आता है? देखो, it is produced by a chemical cell और ए बैटरी। ये किसके द्वारा प्रोड्यूस होते हैं? केमिकल सेल या फिर बैटरी के द्वारा। और ए DC जनरेटर और ए सोलर सेल। DC का मतलब डायरेक्ट करंट, ठीक है। DC जनरेटर और a solar cell, solar cell के द्वारा भी क्या होता है ये प्रोड्यूस। तो ये हो गए इनके बीच में डिफरेंस, डायरेक्ट करंट और अल्टरनेटिंग करंट के बीच में।